Think and grow rich by Napoleon Hill. Introduction. दोस्तों, अगर आप लाइफ में कामयाब होने के लिए अपने सबकॉन्शियस माइंड यानी अपने अवचेतन मन की पावर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो समझ लीजिए कि यह किताब थिंक एंड ग्रो रिच आपके लिए ही लिखी गई है। इस किताब में बहुत सिंपल तरीके से आसान शब्दों में यह बताया गया है कि कैसे एक शख्स अपने मन को इस तरह से ट्रेन कर सकता है ताकि वह अपनी सारी एनर्जी को अपने किसी उद्देश्य में या बिजनेस में कामयाब होने में लगा सके। आपको यह ध्यान रखना चाहिए कि यह किताब दुनिया भर में स्टॉक मार्केट में द ग्रेट डिप्रेशन यानी महामंदी के दौर में लिखी गई थी, इसलिए आपको उस समय के इन्वेस्टमेंट के तौर तरीके शायद आज के दौर में ज्यादा कारगर महसूस ना हो। और इसकी एक मेन वजह यह भी है कि पचासी वर्षों के दौरान फाइनेंस सेक्टर की फील्ड में बहुत से कॉम्प्लिकेटेड बदलाव आए हैं, लेकिन इसके बावजूद 1937 के समय में अमेरिका के सबसे अमीर और अपनी-अपनी फील्ड में कामयाब लोगों की कहानियां और उनसे मिलने वाले सबक आज भी हजारों लाखों लोगों को काम करने के लिए और कामयाब होने के लिए इंस्पिरेशन दे रहे हैं। और जब हमारे सामने फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस और सेल्फ डेवलपमेंट हासिल करने की बात आती है तो आज भी यह किताब हर समय की सबसे ज्यादा प्रभावशाली किताबों में से एक मानी जाती है, क्योंकि यह किताब सेल्फ डेवलपमेंट पर ज्यादा ध्यान फोकस करती है और गाइड करती है कि हमें अपने दिमाग और इनर रिसोर्स यानी अपने अंदर के संसाधन को पैसे कमाने से भी ज्यादा जरूरी चीज सेल्फ डेवलपमेंट के लिए कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। इसका मतलब है कि हम किसी उद्देश्य या बिजनेस में कामयाबी पाने के लिए और पैसा कमाने के लिए खुद को कैसे डेवलप कर सकते हैं। इसके अलावा यह किताब हमें यह बताती है कि हम कैसे अपने डेली थॉट्स एंड एक्शंस के जरिए यानी अपने हर दिन की सोच के मुताबिक काम करके वह बनते हैं जो आज हम दिखाई दे रहे हैं, और हम कैसे ढेर सारा पैसा कमाने के लिए अपने मेंटल ऑब्स्ट्रक्शंस को दूर कर सकते हैं, यानी अपने दिमाग में सारी चीजों को क्लियर कर सकते हैं ताकि उन महान कामयाब लोगों की फिलॉसफी को अपनी लाइफ में लागू कर सकें जिन्होंने अपनी लाइफ में ग्रेट अचीवमेंट्स यानी बड़ी-बड़ी उपलब्धियां हासिल की हैं। आज के दौर में भी बहुत से लोग इस किताब के जरिए napoleon hill की फिलॉसफी की पॉजिटिव थिंकिंग और दौलत कमाने के लिए बताए गए खास तरह के स्टेप्स को ना सिर्फ इंपॉर्टेंट और यूजफुल मानते हैं, बल्कि इन चीजों को लाइफ में एक बड़ा पॉजिटिव बदलाव लाने वाला भी मानते हैं। इस बारे में लेखक यह लॉजिक देते हैं कि जब हमारी सोच असलियत में बदल जाती है तो हमें अपनी उसी सोच को दौलत और प्रॉपर्टी में बदलने के लिए एक प्लान और सिद्धांत के बारे में भी पता चलता है। और उस प्लान और सिद्धांत में विजुअलाइजेशन यानी दिमाग में काल्पनिक तस्वीरें बनाना, एफर्मेशन यानी अपनी बातों का जोरदार सपोर्ट करना, एक मास्टरमाइंड ग्रुप बनाना, अपना एक गोल सेट करना और प्लानिंग करना जैसी तमाम चीजें शामिल होती हैं। नेपोलियन।
हिल ने think and grow rich किताब में अपने लंबे समय के दौरान हासिल किए गए एक्सपीरियंसेस, बेहतरीन कॉन्सेप्ट्स और यूजफुल सिद्धांतों को समझाने के लिए 15 चैप्टर्स की मदद से एक बहुत इफेक्टिव ट्रेनिंग कोर्स को तैयार किया है, जिसमें 13 स्टेप्स टुवर्ड रिचेस यानी अमीरी की तरफ 13 कदम चलने के बारे में बताया गया है, जिसे पढ़ने के बाद आप लाइफ में हर तरह की फील्ड में कामयाबी पाने के लिए कई बुनियादी सिद्धांतों को असरदार तरीकों को सीखकर आसानी से लाइफ में लागू कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं think and grow rich की book summary को, जिसमें आप अपनी लाइफ की मनचाही फील्ड में अपना उद्देश्य पूरा करने के लिए या बिजनेस में कामयाबी हासिल करने के लिए और दौलत कमाने के लिए ना सिर्फ सही प्लानिंग करना सीखेंगे, बल्कि सही एक्शंस लेने के बारे में डिसीजंस लेना भी सीखेंगे। चैप्टर।